नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारी यूटूब चैनल मैं आपका दोस्त फिर आजिरु आपकी सेवा में कुछ स्वास्तेवर्थ की जानकारी को लेकर दोस्तों बहेडा बहेडा के फाइदे अर्थात वोशिदे गुनों से शायद हर कोई प्रीचत होगा इसे कई नामो प्राचीन काल से अनेकों रोगों को ठेक करने के लिए उप्योग में लाया जाता रहा है तो आज हम आपको बहेडा के फाइदे के बारे में बताने की कोशिश करेंगे दोस्तों बहेड़ा के फाइदे लेने के लिए ध्यान देंडेने यह योग के बात यह है कि इसकी 3-6 ग्राम तक की मात्र्ण और अशिदे के रुम्मिय प्रयोग होती है बहेडा के जो प्रमुखों शदीय गुन है वह इस परकार दोस्तों कहते हैं कि मनुष्य शेरीर में बहुत सारे रोगों का द्योतक कब्ज बिमारी होती है और बहेडा के फाइद में सबसे पहला फाइदा यही है कि यह कब्ज को दूर करने वाला है इसका उपयोग अ और पाइल्स को भी खत्म करने में सहाइक हैं बहेडा के फाइद में अगला फाइदा यह है कि यह आँखों वे दिमाग को स्वस्त वे शक्तिशाली बनाने में बहुत गार है बालों के सफेदी और कफ जैसे रोगों में बहेडा लावदायक होता है बहेडा कफ और पित कर नाश करने वाला ततब बालों को सुंदर बनाने वाला है बहेडा के फाइदे में अगला फाइदा या है दोस्तों कि गला बैठने में भी बेदोपयोगी होता है बहेडा किशे रोग यानि टीबी और कुछ ट्रोग में भी लावदायग है इसके साथ नशा खून की खराबी और पेट के कीड़ों को नश्ट करने में का कारिय करता है कोई भी व्यक्ति जो हाथ पैरों के जलन से ग्रसित हो उसको बहेडा के फाइदे लेने के लिए बहेड़े की मिंगी और फल का अंतरिक हिस्सा यानि बीज को पानी की सथ पीसे लेना चाहिए उसके बाद इस पेश जा सकता है बहेड़े के पत्तों को पीस कर काड़ा त्यार करने से और इसमें चीनी में लागत पीने से कफ रोग दूर हो जाता है खांसी की समस्य से ग्रस्त व्यक्ति बहेड़े की छाल का कोई एक टुकड़ा अपने मुह में रखकर चूशते रह सकता है इससे बलगम निक पाइशनी से संबंधित लोगों में बहेड़ा के फाइदे लेने के लिए बहेड़े के छिलके का चूरण त्यार कर लें और उसमें उतनी मात्राय मिश्री मिला लें और इस चूरण का एक एक चमच सुभे शाम गरम पानिक साथ आपने लेना है दोस्तों वर्तमान में समप्त हो जाती है ऐसी वक्ति जिन्हें सास या दमे की विमारी हो वे भी इस बहेड़ा का फाइदा ले सकते हैं इसके लोने बहेड़े और धतूरे के पत्तों को बराबर मात्र में लेकर पीशना होगा उसके बाद इस चूरण को चिलम या हुक्के आदें भरकर पीना होग या उसके उपर गी के हाथ लगा कर पकाने के लिए चूले या कोईले में रखतें जब ये पक जाता है तो इसे निकाल कर इसका बाहर का छिलका मूं में रखकर चूसने से लाम मिलते हैं ऐसे लोग जिने बालों के घरने के समस्या है वे इसका फाइदा लेने के लिए लबगे दो चम्मच बेड़े के फल के चूरन को एक कप पानी में पूरी रात के लिए भिगो देते हैं तो अगले दिन सुबे इस पानी को बालों के जड़ो पर लगा जाते हैं इस वीधिके न अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए फिर मिलते अगले वीडियो में के ने टोपिक के साथ तब तक के लिए नमस्कार धन्यवाद